नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियोजन नीति और खतियान पर विपक्ष और हमलावर। Hemant सरकार की नियोजन नीति को लेकर सदन में होली के पहले शुरू विपक्ष का हंगामा मंगलवार को और तेज हो गया। मुख्य विपक्षी दल भाजपा के सदस्यों ने सदन की कार्यवाही शुरू होते ही स्पीकर रविंद्रनाथ महतो को खतियानी जोहार किया। प्रश्नकाल शुरू होते ही विपक्षी दल के सदस्य वेल में घुसकर 2016 से पहले की नियोजन नीति उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीयता समिति विधेयक और साठ चालीस पर मुख्यमंत्री से जवाब की मांग करने लगे। मुख्यमंत्री हाजिर हो से लेकर सरकार विरोधी तरह तरह के नारे लगाए। रिपोर्टिंग मेज थपथपाई। हंगामा के बीच कुछ अल्पसूचित प्रश्नों के उत्तर हुए, लेकिन हंगामा बढ़ता देख स्पीकर ने सदन की कार्यवाही साढ़े बारह बजे तक के लिए स्थगित कर दी। दोबारा कार्यवाही शुरू होने पर भी हंगामा जारी रहा। विपक्ष का कटौती प्रस्ताव ध्वनि मत से खारिज हुआ और कृषि पशुपालन सहकारिता विभाग से संबंधित 28 अरब चार करोड़ तेरह लाख अठासी हजार की अनुदान मांग पारित हो गई। बता दें, स्पीकर ने पहली पाली में स्थगन के बाद साढ़े बारह बजे सदन की कार्यवाही शुरू होने पर ध्यानाकर्षण पर सवाल जवाब शुरू करने का प्रयास किया, लेकिन विपक्ष अपनी मांग पर अड़ा रहा। Jharkhand के मौसम में बुधवार से बदलाव की संभावना है। मेघगर्जन और वज्रपात की आशंका जताई गई है। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi ने राज्य में येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं मौसम वैज्ञानिक ने बताया है कि 15 मार्च से राजधानी सहित राज्य के 14 ऐसे जिले हैं जहां मौसम में बदलाव होगा। इन जिलों में वज्रपात के साथ साथ मेघ गर्जन भी हो सकता है। वहीं येलो अलर्ट का असर 15 मार्च को राज्य के पूर्वी भाग देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहेबगंज सहित निकटवर्ती मध्य भाग Ranchi, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ जिले के कई इलाकों में वज्रपात के साथ साथ मेघ गर्जन भी होगा। Ranchi में मौसम ने एक बार फिर करवट बदल ली है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की तबीयत बिगड़ी, भेजे गए चेन्नई। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की तबीयत बिगड़ गई है। उन्हें Ranchi के पारस हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया। फिलहाल वे स्वस्थ हैं। बेहतर इलाज के लिए उन्हें एयर एम्बुलेंस से चेन्नई भेजा गया है। बताया जा रहा है कि सुबह तीन बजे अस्वस्थ महसूस होने के बाद उन्हें पारस हॉस्पिटल ले जाया गया। cm Hemant सोरेन ने अस्पताल जाकर उनसे मुलाकात की और चेन्नई जाकर जांच कराने का सुझाव दिया। इसके बाद उन्हें एयर एम्बुलेंस से चेन्नई ले जाया गया। आपको बता दें कि वे पिछले कई दिनों से बीमार चल रहे थे। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के पुत्र राजू महतो ने जानकारी दिया है कि सुबह तीन बजे मंत्री जगरनाथ महतो की तबीयत बिगड़ गई थी। वे अस्वस्थ महसूस कर रहे थे। नियोजन नीति को लेकर बीजेपी ने किया सीएम से इस्तीफा की मांग। Jharkhand विधानसभा में मंगलवार को भी सदन की शुरुआत हंगामेदार रही। भाजपा विधायकों ने नियोजन नीति को लेकर हंगामा किया। सदन शुरू होने से पहले ही भाजपा नेता साठ चालीस नाई चलतों का नारा लगाते दिखे।
गौरतलब है कि कल से ही भाजपा नेता नई नियोजन नीति को लेकर तलख तेवर अपनाए हुए हैं। इससे पहले विधानसभा की कार्यवाही शुरू होने से पहले भाजपा विधायकों ने सदन के बाहर Hemant सरकार के खिलाफ नारे लगाने शुरू कर दिए थे। सभी एक तरह की टी शर्ट पहनकर विधानसभा पहुंचे थे, जिसमें साठ चालीस नाइट चलतो लिखा हुआ था। हर कोई अपने हाथों में तख्तियां लिए विधि सम्मत नियोजन नीति को लागू करने की मांग कर रहे थे। विपक्षी नेताओं का आरोप है कि मौजूदा सरकार युवाओं के भविष्य के साथ क्रूर मजाक कर रही है। सभी cm Hemant सोरेन से इस्तीफे की मांग कर रहे थे। पानी की समस्या है तो करे फोन। गर्मी में जल संकट से निपटने के लिए धनबाद नगर निगम ने टोल फ्री और व्हाट्सएप नंबर जारी किया है। इस संबंध में नगर आयुक्त सत्येंद्र कुमार ने बताया है कि गर्मी को लेकर पूरी तैयारी कर ली गई है। शहर में पचपन से बढ़ाकर साठ एम एल डी पानी प्रतिदिन उपलब्ध कराने का निर्देश पेयजल एवं स्वच्छता विभाग को दे दिया गया है। पाँच एम एल डी अतिरिक्त पानी का भुगतान नगर निगम अतिरिक्त स्रोत से करेगा। बता दें, निगम के पास पच्चीस टैंकर है। एल एन टी, जुडको, श्रीराम, एबीपी तथा जेएमसी को पंद्रह टैंकर उपलब्ध कराने का निर्देश दिया गया है। जहां पानी की समस्या होगी वहां टैंकर से पानी उपलब्ध कराया जाएगा। धनबाद नगर निगम ने पानी की किसी तरह की समस्या होने पर टोल फ्री व्हाट्सएप नंबर जारी किया है। इसके तहत टोल फ्री नंबर एक आठ डबल जीरो आठ नौ जीरो चार एक छः जीरो पर कॉल कर अपनी समस्या बता सकते हैं। वहीं व्हाट्सएप नंबर छः दो डबल जीरो एक जीरो एक डबल जीरो छः पर डिटेल डालने की अपील शहरवासियों से की गई है। गढ़वा में दिखा बाघ, गढ़वा वन विभाग अलर्ट। गढ़वा जिले से सटे छत्तीसगढ़ के वाड्रफनगर, रामानुजगंज व बलरामपुर वन परिक्षेत्र के सिंदूर नदी के पास पिछले दिनों बाघ देखे जाने के बाद गढ़वा दक्षिणी वन क्षेत्र में बाघ के आने की आशंका व्यक्त की जा रही है। हालांकि गढ़वा वन क्षेत्र के अधिकारियों ने इस क्षेत्र में बाघ के आने की पुष्टि नहीं की है। इसके बावजूद आशंका के आधार पर लोगों को सतर्कता बरतने व सुरक्षा को लेकर जागरूक करने में वन विभाग जुट गया है। गढ़वा दक्षिणी वन क्षेत्र पदाधिकारी शशि कुमार ने बताया है कि इसकी जानकारी उन्हें भी मिली है। लोगों को सतर्कता बरतने व बचाव को लेकर जागरूक किया जाएगा। Ranchi में एच थ्री एन टू को लेकर सभी अस्पताल alert. Hong Kong flu H three N two को लेकर अस्पतालों ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है। रिम्स से लेकर सदर अस्पताल में इलाज के लिए बेड सुरक्षित किया जा रहा है। रिम्स में 24 बेड सुरक्षित किए गए हैं, जिसमें से 12 बेड ट्रामा सेंटर और 12 बेड आइसोलेशन वार्ड में रखा गया है। रिम्स के डीएमएस डॉक्टर शैलेश त्रिपाठी बताते हैं कि मरीजों के इलाज की पूरी व्यवस्था की गई है। अभी स्थिति सामान्य है, डरने की बात नहीं है। सावधानी के साथ लोगों को रहने की भी ज़रूरत है। उन्होंने बताया है कि आगे अगर किसी तरह से हांगकांग फ्लू के मरीजों की संख्या बढ़ती है तो उसे अनुरूप अस्पताल में व्यवस्था की जाएगी, जिसके लिए तैयारी की जा रही है।
विपक्ष ने सरकार पर घोषणाएँ कर उन्हें पूरा न करने का लगाया आरोप। विधानसभा में मंगलवार को कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के अनुदान मांगों पर चर्चा के दौरान विपक्ष ने आरोप लगाया है कि राज्य सरकार बजट में बड़ी बड़ी घोषणाएँ तो करती है, लेकिन उन्हें पूरा नहीं करती। इस पर कृषि मंत्री बादल ने पलटवार करते हुए कहा है कि बात रख कर निकल जाना विपक्ष की आदत हो गई है। विपक्ष का आरोप था कि धान की खरीद नहीं होने से किसान अपना धान सस्ते दाम पर बिचौलियों को बेचने को मजबूर हैं। जिन किसानों से धान खरीदा भी गया, उनका भुगतान लंबित है। बहिष्कार के बीच ही कृषि प्रभाग की अट्ठाईस सौ चार करोड़ तेरह लाख अट्ठासी हजार की अनुदान मांग स्वीकृति हो गई है। सरना धर्म कोड को लेकर मुखर हो रहे आदिवासी संगठन। जनजातीय समुदाय के लिए जनगणना में अलग सरना धर्म कोड को लेकर राज्य में राजनीति तेज हो रही है। इसका अंदाज इस बात से लगाया जा सकता है कि कुछ दिन के अंतराल पर राजधानी में तीन बड़ी रैलियाँ विभिन्न आदिवासी संगठनों के बैनर तले हुई है। 16 फरवरी को बिशुनपुर से Jharkhand मुक्ति मोर्चा के विधायक चमरा लिंडा के नेतृत्व में आदिवासी अधिकार महारैली, 5 मार्च को Jharkhand बचाओ महारैली और 12 मार्च को सरना धर्म कोड महारैली हुई। तीनों रैलियों में भारी भीड़ जुटी। इसका नेतृत्व भले ही अलग अलग हाथों में है, लेकिन मुद्दों को लेकर ये एकजुट हैं। पलामू, गढ़वा और लातेहार में होने वाले अवैध खनन की होगी जांच। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र व जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ में पलामू, गढ़वा और लातेहार में अवैध माइनिंग से संबंधित मामले को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने इसे गंभीरता लेते हुए मामले की जांच के लिए तीन सदस्यीय कमेटी का गठन किया है। अदालत ने इस कमेटी के चयन के लिए गृह सचिव को अधिकृत किया है। कमेटी में एक आईजी रैंक के अधिकारी और खान एवं भूतत्व विभाग के दो विशेषज्ञ अधिकारी शामिल होंगे। आईटीआई शिक्षक नियुक्ति को लेकर हाई कोर्ट में सुनवाई। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र व जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ में राज्य के आईटीआई संस्थान में शिक्षकों की कमी को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने राज्य सरकार को मामले में अद्यतन रिपोर्ट तलब की है। अदालत ने सरकार से पूछा है कि यह आईटीआई संस्थान में कब तक शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। मामले की अगली सुनवाई ग्यारह अप्रैल को होगी। भाजपा विधायकों ने साठ चालीस नाई चलतो लिखा टी शर्ट पहने। Jharkhand विधानसभा में बजट सत्र के दूसरे चरण में मंगलवार को भी नियोजन नीति का विरोध जारी रहा। इसके मद्देनजर भाजपा के विधायक साठ चालीस नाई चलतो लिखा टी शर्ट पहनकर सदन में आए। भाजपा सदस्यों की नारेबाजी के बीच प्रश्नकाल जारी रहा। विधायकों के हंगामे के बीच सदन की कार्यवाही साढ़े बारह बजे तक स्थगित रही। इसके बाद फिर से सदन की कार्रवाई शुरू हुई और दोबारा दो बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई।
लातेहार में हाथियों का आतंक जारी। Jharkhand के लातेहार स्थित चंदवा में जंगली हाथियों का उत्पात जारी है। इस बार जंगली हाथियों ने मरमर में उत्पात मचाया है। सोमवार की रात मलहा पंचायत के मरमर गांव में दर्जनों जंगली हाथियों के समूह ने किसान धनेश्वर मुंडा, भोला मुंडा, राहुल मुंडा, नागू मुंडा किसानों के खेतों में लगी गेहूं, चना, मटर, टमाटर व आलू के फसल को चट करने के साथ बर्बाद कर दिया है। साठ चालीस वाले बयान ने रामगढ़ में डुबा दी कांग्रेस की नैया। रामगढ़ उपचुनाव में कांग्रेस की हार के बाद अब कांग्रेस उसके समीक्षा और मंथन में जुटी है। बात सिर्फ रामगढ़ चुनाव के बाद Ranchi के प्रदेश कार्यालय में नहीं बल्कि दिल्ली में भी चर्चा का विषय बनी हुई है कि आखिर रामगढ़ हार की मूल वजह क्या बनी है। रामगढ़ हार के कई पहलू हैं जिन पर चर्चा हो रही है, क्योंकि कांग्रेस अपनी सीटिंग सीट हारी है तो ऐसे में प्रदेश से लेकर के आला कमान तक की इस बात की समीक्षा और चर्चा हो रही है कि रामगढ़ हार की वजह क्या बनी। कांग्रेस के एक वरिष्ठ नेता ने इस बात को भी चर्चा में लाया है कि मतदान के एक दिन पहले जिस तरीके से बड़कागांव विधायक अंबा प्रसाद ने कानून व्यवस्था को लेकर के सवाल उठाए और अपनी सरकार पर ही आरोप लगा दिया, माना यह भी जा रहा है कि जनता के बीच कानून व्यवस्था को लेकर एक अविश्वास पैदा हुआ, जो भी हार की एक वजह हो सकती है। बुधवार को ईडी के सामने पेश नहीं हो पाएंगे राजीव अरुण एक्का। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के पूर्व प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का ईडी के समक्ष बुधवार को हाजिर नहीं होंगे। राजीव अरुण एक्का को ईडी के Ranchi जोनल कार्यालय में बुधवार की सुबह ग्यारह बजे उपस्थित होना था, लेकिन मंगलवार की देर शाम उन्होंने ईडी को पत्र भेज एजेंसी से समय की मांग कर लिया है। बता दें, राजीव अरुण एक्का ने ईडी को भेजे पत्र में यह जिक्र किया है कि Jharkhand का बजट सत्र 24 मार्च तक चलना है। ऐसे में सत्र की समाप्ति के बाद ही वह एजेंसी के समक्ष हाजिर हो पाएंगे। धन्यवाद।